आप सब्सक्राइब कर दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि आपके सफेग बाल बिल्कुल भी नहीं दिखें अगर आप भी चाहते हैं कि आपके बाल हेल्दी रहें लंबे रहें तो इस वेडिया को बिना स्किप किये पूरा देखेंगा नहीं मैं आपको कुछ भीगोने के लिए बरस कुछ स्टेप्स है आपको फॉलो करना है और आपके सफेद बाल बिल्कुल भी नहीं रहेंगे साथी साथ आपके बाल जो है काफी हल्दी रहेंगे और आपके दिखेगा एक चोटा से बल बटन उसे दबाना ना भूरियेगा ताकि आने वाले वीडियो उसकी नोटिफिकेशन आपके रहेंगी और अगर वीडियो हेल्फुल लगे तो प्लीस एंप्लीस वीडियो को लाइक कि जगा इस रेमेडी को हम बना के रेडि करने वाले ने लो ही के वैसल में जिया दोस्तों। आइरनी जो तत्व होता है वह हमारे बालों पर बहुत काम करता है तो मैं लोहे का कडाई है ले ली हूँ यह आपको दिख टार्वा आइरनी क़ते है वह बहुत अच्छा काम करता है जावरों मैं यहाँ पर लेने वाली ejसे कौफी पॉद SPSpilnh और 1-1ीजनल भी ck कोफी पॉदर पहीं आड़ेते और वे ए ineमाड़ कोफी पाओडर अदाड़न अब यहां पहीं आड़ा अड़ा अधा आधा कवडरिजगा आड़ेते कहात्ता है वे यहां साफेज वे बालो जड से काला बनाने में हमुआ इन से इस हम आपको यहां बिंस समय उन्मेक डाल open तो यहां और में अधने एक आमला जूसी के शिद्धेस्थ काभ़ा इंज एक कप इतना पानी ऐड ओन कर दें इन सबको अची तरह से मिक्स करना है अब इसे हमें पकाना है जब तक यह ठिक ना हो जाए दोस्तों मैं आपको बता दू इस रेमेडी को अगर आप लगाएंगे आपके जितने भी सफेद बाल हैं बिल्कु जर से काले हो जाएंगे बाल घ कर दोटिक भी ओने लगेगा मैं इसे मीडियम प्रेम पे बना रही हूं आप जाहें तो आप इसे लौ फिलम फिलम भीर चेंज हो गया है आप इस सटेज्च पर भी wilt alp कर सकते हैं यहां पे एक चमच इतना पहीना भी एड़ान कर सकते अगर आपको लगता है कि यह क्वांटिटी थोड़ी सी कम हो गई है तो आप यहां पे और थोड़ा सा एड़ कर ले हीना पाउडर उसके बाद आप इसे अपने बालों पे लगाए एक गंटे क्लिये रहने दे फिर वाश कर ले नेक्स्ट आपको शैंपू करना है